Friends, welcome to my YouTube channel Infinite Knowledge, and today we are talking about how you are able to make a simple water level indicator using IC triple five. मतलब IC triple five का यूज़ करके आप सिंपल water level indicator कैसे बना सकते हो, तो वो आज हम देखने वाले हैं। तो पहले उसके लिए कौन-कौन से कंपोनेंट्स रिक्वायर है वो देख लेते हैं। तो पहले हमको 10 किलो ओम, ये 10 के का मतलब 10 किलो ओम है, उसके 3 रेजिस्टेंस चाहिए। उसके बाद 100 के के रेजिस्टेंस चाहिए, वो एक चाहिए। ये 3 रेजिस्टेंस, ये नंबर ऑफ क्वांटिटी डिफाइन करा है, ये 3, ये एक चाहिए। 1 मेगा ओम रजिस्टर वो 2 चाहिए। डीसी वाटर पंप, ये डीसी वाटर पंप क्या आता है, वो 9 वोल्ट का है। आप गूगल पे सर्च करना, डीसी वाटर पंप ऐसा आता है, सिंपल 9 वोल्ट का भी आता है और 12 वोल्ट का भी आता है। जो आप 9 वोल्ट बैटरी का यूज़ कर सकते हो तो 9 वोल्ट लगा सकते हो, और 12 वोल्ट बैटरी का तो 12 वोल्ट भी लगा सकते हो। उसके बाद आई सी ट्रिपल फाइव जो मेन आई सी है उसका एक transistor B C five four seven वो भी एक रिक्वायर्ड है। ये वाटर पंप भी एक ही रिक्वायर्ड है, ये ट्रांजिस्टर भी एक रिक्वायर्ड है, ये कैपेसिटर है zero point zero one microfarad है, वो भी एक क्वांटिटी रिक्वायर्ड है। बैटरी है तो बैटरी हमको 9 वोल्ट और 12 वोल्ट दोनों को, दोनों पर आप चला सकते हो। जो 9 वोल्ट का यूज़ करते हो तो आप डीसी वाटर पंप 9 वोल्ट का रखें, 12 वोल्ट का यूज़ कर सकते हो तो डीसी वाटर पंप 12 वोल्ट का रखें। तो उसके बाद क्या आता है, उसके बाद हम मेन सर्किट डायग्राम देखते हैं कि मैंने जो मेन सर्किट डायग्राम बनाया है तो ये हमारा मेन सर्किट डायग्राम है। मैं आपको सर्किट डायग्राम Proteus में रन करवा के दिखाऊंगा, मैं हार्डवेयर नहीं बनाऊंगा, मैं हार्डवेयर में नहीं बनाऊंगा, मैं Proteus में ये पूरा सर्किट डायग्राम रन करवा दूंगा। तो Proteus में जो सर्किट डायग्राम रन करता है वो हार्डवेयर में रन करता है। ये सेम सर्किट डायग्राम आपकी सर्किट डायग्राम राइट है। तो ये पूरा मैंने हाथ से ड्रॉ किया है, उसका मतलब रॉन्ग है ऐसा कुछ नहीं। आप सिंपल कनेक्शन देख सकते हो और इसकी ड्राइव पीडीएफ भी मैंने रखी है, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके भी उसको, अ, डाउनलोड कर सकते हो। ये सिंपल कनेक्शन है, ये 9 वोल्ट वाटर पंप है और B C five four seven है। ये 100 के रेजिस्टेंस, 10 के रेजिस्टेंस, ये जो main I C triple five circuit है, और ये जो 4 नंबर की पिन है वो इधर प्लस फाइव वोल्ट के साथ कनेक्टेड है। 3 नंबर की pin B C five four seven, दो नंबर की पिन हमारी इधर जा रही है कॉन्टेक्टर। तो ये आपको कैसे रखना है, ये जो वाटर टैंक है उसमें डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे ऐसे वायर को रख के छोड़ देना है। जो ना, मतलब जो आपकी टैंक छोटी होगी मॉडल बेस तो ही वर्क करेगा। आप बहु-, बहुत बड़ी टैंक के लिए ट्राई करना चाहते हो तो ये डायरेक्टली वर्क नहीं करेगा, आपको कुछ दूसरा लगाना पड़ेगा, इधर कोई सेंसर लगाना पड़ेगा। लेकिन जो आप बहुत छोटा मतलब, अ, 1-2 फीट का ही बनाना चाहते हो, 1-2 फीट की आप टैंक रखोगे या फिर, अ, मतलब आप बाल्टी रखते हो, एक दो फुट की बाल्टी रखते हो तो आप उसमें डायरेक्टली वायर ऐसे सेलो टेप या दूसरा कुछ एमसील का यूज़ करके भी चिपका सकते हो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे। तो ये जो है ना वो मतलब मैक्सिमम पोजीशन है, इधर तक जाएगा ना तो आपकी मोटर ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाएगी। तो वो ऊपर वाला मैक्सिमम है और ये दो डिफरेंट डिफरेंट लेवल बीच में रखे हैं, ये मिनिमम लेवल है और ये मैक्सिमम लेवल है। तो ये मेन सर्किट डायग्राम है। अभी आपको क्या करना है, अभी आप बड़ा सर्किट डायग्राम है, मतलब ऐसा नहीं, मतलब आपको बड़ा बड़ी मोटर सा मोटर के साथ कनेक्ट करना है, मतलब ऐसे पंप के साथ कनेक्ट करना है, 230 वोल्ट पर वोल्ट पर कनेक्ट करना है, 230 वोल्ट 50 हर्ट्ज पर कनेक्ट करना है। तो सिंपल आप क्या कर सकते हो कि एक रिले का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन इधर इधर आपको सेंसर लगाना ही पड़ेगा। ऐसे डायरेक्टली आप अपनी बड़ी टंकी में, बड़ा टैंक में ऐसे ही डायरेक्ट वायर छोड़ दोगे, मतलब पानी में तो करंट नहीं आएगा, लेकिन वो कंप्लीट पाथ नहीं कर सकता, इधर से इधर डिस्टेंस बहुत बढ़ जाएगा। तो मतलब करंट फ्लो तो होगा नहीं, लेकिन रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होने के कारण आपकी सर्किट वर्क नहीं करेगी, 110% नहीं करेगी। कोई भी आपको ऐसे यूट्यूब पे बोल रहा है कि मैं एक वायर इधर रखता हूँ डायरेक्टली ऐसे पानी में और दूसरा इतना, मतलब बहुत बड़ी टंकी में, एक दो फुट की बाल्टी में चली जाएगी। जो हम नहाने धोने के लिए जो यूज़ करते हैं जो बाल्टी, उसमें जो आप ट्राई करोगे सिंपल मॉडल बेस जो आप बनाना चाहते हो ना, तो ये चल जाएगा। इधर मोटर मतलब पंप भी चल जाएगा, 230 पे भी चल जाएगा, लेकिन बहुत बड़ी टाँकी में आपको सेंसर लगाना ही पड़ेगा। तो वो तो दूसरी बात है, लेकिन आप, मैंने बोल दिया कि आप ऐसा मत करना, आपको एक दो फुट की बाल्टी के लिए ही बनाना है तो ही बनाना ये सर्किट डायग्राम, बाकी तो वर्क नहीं करेगा। तो अभी हम Proteus का देख लेते हैं कि Proteus में ये सर्किट डायग्राम कैसे वर्क करता है। तो ये मैंने Proteus में सर्किट रन की है, उसका सर्किट डायग्राम दिखा है। उसमें आप देख सकते हो कि जो ये स्विच दिखाई दे रही है, मतलब दोनों स्विच ऑन है। स्विच का मतलब क्या है कि हमारा ये वाटर की तरह वर्क करती है। ये दोनों स्विच क्लोज है, उसका मतलब क्या है कि हमारा टैंक फुल पानी से भरा हुआ है। अभी क्या होगा कि अभी ये सिंपल सर्किट डायग्राम है और ये हमारा नाइन वोल्ट डीसी मोटर है और इधर मैंने 12 दिखाया, आप 9 वोल्ट का भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि मैंने इधर 12 वोल्ट की मोटर यूज़ की है। ये जो B C five four seven है, जो ट्रांजिस्टर है, ये डिफरेंट रजिस्टर कनेक्ट करके रखे हैं। और दूसरा ये हमारा I C triple five main circuit है और उसको कनेक्ट करते हैं ऐसे, मतलब इधर हमारा क्या आएगा, हमारा मेन टैंक आएगा और जिसमें हम वायर्स डालते हैं वो मेन टैंक आएगा इधर हमारा।
तो अभी दोनों स्विच क्लोज है, उसका मतलब क्या हुआ कि वो पानी से भरा हुआ है, पूरा टैंक पानी से भरा हुआ है। अभी हम क्या करेंगे, अभी हम पानी का लेवल कम करेंगे, मतलब मैं ये स्विच को ओपन करूँगा तो आप देख सकते हो कि जैसे ही स्विच ओपन होती है हमारा मोटर स्टार्ट हो जाता है। ये रोटेट होने का स्टार्ट हो रहा है, आप देख सकते हो हमारा मोटर रोटेट हो रहा है, ये Proteus में दिखाई दे रहा है। इसीलिए मैंने Proteus का यूज़ किया था कि आप Proteus में डायरेक्ट सर्किट को रन करवा के देख सकते हो। अभी दूसरी भी मैं स्विच ओपन कर देता हूँ तभी भी हमारा मोटर रोटेट करना चालू ही रहता है। क्यों चालू रहता है? क्योंकि हमारा पानी का लेवल कम दिखाई दे रहा है। दोनों स्विच ओपन है, मतलब क्या हुआ कि कांटेक्ट नहीं हो रहा पानी का। मतलब स्विच का मतलब क्या हुआ, जो ये हमने कॉन्टेक्टर रखे हैं उस उसकी जगह पे मैंने इधर इधर मैंने क्या कर दिया है, मैंने स्विच रख दी है जो आप Proteus में देख रहे हो, क्योंकि Proteus में मैं ऐसा टैंक नहीं बना सकता, तो मैंने सिंपल ऐसी स्विच रख दी है, दो स्विच Proteus में रख दिए। मतलब ये दो कॉन्टैक्ट जब क्लोज हो गए तब क्या होगा, ये दो वाले, मतलब ये स्विच जब क्लोज होगी तब ये दो कॉन्टेक्टर क्लोज हो गए, और जब ये दो स्विच क्लोज होगी तब ये दो कॉन्टेक्टर क्लोज हो गए। तो ये दो कॉन्टेक्टर कब कब क्लोज हो गए, जब वो पूरा मतलब टैंक पूरा वाटर से फिल हो जाएगा, पूरा भर जाएगा, तब ये कॉन्टेक्टर क्लोज हो गए। तो इस इसको दिखाने के लिए, वाटर टैंक को दिखाने के लिए मैंने क्या यूज़ किया है, ऐसी दो स्विच यूज़ की है। तो फिर से हम हमारे सर्किट तो देख देखते हैं तो उसमें अभी दोनों ये ओपन है, मतलब क्या है कि हमारी मोटर अभी चालू होगी क्योंकि वाटर का लेवल कम है। अभी मैं ये एक क्लोज करता हूँ तो भी क्या हुआ, मोटर हमारी चालू रहती है। उसका मतलब क्या कि मतलब सिर्फ यही क्लोज हुआ, ये दो कॉन्टैक्ट क्लोज हुए। जो मैं ये स्विच प्रेस करता हूँ, ये प्रे, प्रेस की है मैंने की, तो तब क्या होता है, हमारी मोटर चालू रहती है। उसका मतलब कि ये दो कॉन्टेक्टर, ये जो नीचे वाले हैं वो क्लोज होते हैं, लेकिन हमको यहाँ तक मोटर को फील करना है, तो अभी भी हमारी मोटर चालू रहनी चाहिए। तो उसके कारण मैं जब ये स्विच प्रेस करूँगा, ये स्विच, तो क्या होगा, हमारी मोटर ऑफ हो जाएगी। आप देख सकते हो कि हमारी मोटर ऑफ हो गई है, और तब क्या होगा कि हमारा जो वाटर टैंक है वो पूरा फिल हो गया होगा वाटर से पूरा इधर तक, और हमारा पूरा वाटर से टैंक फुल हो गया है, ऐसा दिखाई दे रहा है। तो ये एक सिंपल डायग्राम है water level indicator का यूजिंग IC triple five. और आप मैंने Proteus में दिखाया है, उसका मतलब ऐसा नहीं है कि सर्किट एक्चुअल में रन नहीं करता है, सर्किट एक्चुअल में रन करता है और उसका पूरा प्रॉपर सर्किट डायग्राम एक्चुअल जब आप बनाते हो तब कैसा रिक्वायरमेंट रहता है वो भी मैंने फिगर, मतलब उसका भी मैंने पूरा हाथ से ड्रॉ करके आपको दिया है। और वो जो फिगर चाहिए आपको तो उसकी मैंने ड्राइव रखी है, आप डिस्क्रिप्शन में से ले सकते हो वो ड्राइव। कुछ भी नहीं है, आपको सिंपल वो ड्राइव को ओपन करना है, वहाँ आपको एक्चुअल सर्किट डायग्राम मिल जाएगा। कौन सा एक्चुअल, इधर आप देख सकते हो कि ये पिन फोर इधर है और थ्री इधर है, लेकिन एक्चुअल में कुछ अलग होता है। एक्चुअल जो आप आईसी की फिगर देखते हो, मतलब आईसी कैसी आती है, वन टू थ्री फोर ऐसे एक तरफ आते हैं और दूसरी तरफ फाइव सिक्स सेवन एट आते हैं। तो वो उसका सर्किट डायग्राम आप जो ये वाला सर्किट डायग्राम one two three four five six seven eight, ये वाला सर्किट डायग्राम आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, और आपको डाउनलोड करना है तो उसकी ड्राइव पीडीएफ भी मैंने रखी है। I hope you understand this video. If you understand this video, like and subscribe my channel Infinite Knowledge, and thanks for watching this video.